Hello guys, welcome back to my another video तो इस वीडियो में बनारूं सिधार्त निकम की ड्राइंग और इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि मैं कैसे grid method से पूरी ड्राइंग करता हूँ उसकी outline करता हूँ तो यहाँ पर यह पूरी grid method के उपर वीडियो होने वाली है तो वीडियो को लास तक ज़रूर देखना और अगर आपको grid method से ड्राइंग करनी नहीं आती है तो अगर आप यह वीडियो देखोगे तो आप इससे काफी को सीख के जाओगे तो वीडियो को लास तक ज़रूर देखना और ज़रा सी भी skip मत करना तो चली शुरू करते वीडियो और यह ड्राइंग मैं A4 size की sheet पर बना रहू और यहां पर मैंने 3-3 cm के grid ड्राओ किया आउटलेंड ड्राओ करने के लिए आप जाए तो 2 cm का भी ले सकते है 1 cm का भी grid ले सकते है आपको जैसे comfortable लगे आप वैसे ही grid को ड्राओ करके आउटलेंड कर सकते हैं हमेशा आउटलेंड करते वक्त अपना main focus reference photo के उपर रखे आप जितना ज़्यदा उसे observe कर सकते हैं उतना ज़्यदा observe कीजिए फिर ही उसे draw करना शुरू कीजिए आप जितना ज़्यदा observe करेंगे photo को आप उतना ही ज़्यदा अच्छी तरीके से आउटलेंड ड्रो कर पाएंगे grid method में हम reference photo को अलग अलग parts में divide कर देते हैं क्योंकि जो grid method में जो हम grid बनाते हैं जो boxes बनाते हैं उसके अंदर ये पूरी drawing डिवाइड हो जाती है अलग अलग boxes बे और जब भी grid method से हम reference photo को देखके draw कर रहे हैं तो हमने पूरी drawing को नहीं देखना है हमने सिर्फ ये देखना है कि कौन से box में कितना part draw हो पाएगा या कितना part वो box cover कर रहा है तो उसी को देखते हुए उसी box में हमने drawing sheet के उपर उसी part को draw करना है अगर हम एक एक box के part को लेके उसे draw करेंगे तो हमारी drawing बहुत यदा accurate और बहुत यदा easily draw हो जाएगी reference photo को ध्यान से देखते हुए मैंने eyebrow और hair वाले part पर मैं हलकी हलकी से pencil से strokes लगा दूँगा जिससे मुझे बाद में पता रहे कि कौन सा area highlight के लिए blank छोड़ना है और कहाँ पर dark values add करनी है बाकी का वीडियो प्रसेस आप पुरा enjoy कीजिए और ध्यान से देखिए कि मैं कैसे draw कर रहा हूँ आपको भी draw करते हुए outline draw करते हुए कोई भी जल्दबाजी नहीं करनी आपको बिल्कुल आराम से draw करनी है रेफरेंस फोटो को ध्यान में रखते हुए और अगर आपको एक घंटे की जगा दो गंटे भी लग रहे है outline draw करने में तो आप बेज़ी जग जितना ज़ारा time हो सके उतना ज़ारा time लगाई है लेकिन एकदम accurate draw करने की कौशिश कीजिए और आपको विदे की की लगाई है And on and on we'll go On we'll go Finding life along the way Melodies we haven't played No, I don't want no rest Echoing around these walls Fighting to create a song I don't wanna miss a beat And on and on we'll go Through the wastelands, through the highways Till my shadow turns to sun rays And on and on we'll go Through the wastelands, through the highways And on and on we'll go And we'll grow in number Fueled by thumb to see the horizon Turn us to thousands Turn us to thousands And we'll grow in number Fueled by thumb to see the horizon Turn us to thousands And on and on we'll go Through the wastelands, through the highways Till my shadow turns to sun rays And on and on we'll go Through the wastelands, through the highways And on and on we'll go In the rain